क्या ये सच है कि जॉंकुक बीटेस के सभी मेंबर्स को छोड़ कर अकेले ही कतर जा रहे हैं और वो भी वहाँ पे रिसेंटली में होने जा रहे हैं फीफा वर्लकॉप को अटेंड करने के लिए और साथ ही उसमें परफॉर्म करने के लिए तो इसका एंसर है हाँ जॉंकुक इस बात को मैं कंफर्म नहीं कर रहे हूं इसने उसको तो कंफर्म कर रही है खुद बीटिस के कंपनी बीगित ने उन्होंने ये कहा है कि ये निउस फेक नहीं है ये निउस पूरी तरह से रियल है जॉंकुक सच में दुनिया के सबसे बड़े इवेंट फीफा वर्लकॉप को अटेंड करेंगे और इससे भी ज्यादा इंट्रस्टिंग बात ये है कि जॉंकुक इस वर्लकॉप के ओपनिंग सेरेमेनी में परफॉर्म भी करेंगे इसके साथ ही पीगिक ने ट्वीटर पर ये भी एनाउंस किये है कि मुझे ये एनाउंस करते वें बहुत ज़दा प करेंगे तो ये जांगु के लिए साथ ही जो लोग उनसे प्यार करते हैं यानि कि बीचेस आप मेंस के लिए ये चीज़ काभी प्राउट की बात है वैसे अभी भी काफी सरे ऐसे बीचेस आप में जिनके मन में ये डाउट है कि ये जांगुक अकेले ही इस फीपा वाल्ट करते हुए देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है वह चाहती है कि जादतर बीचेस के मेंबर साथ में परफॉर्म करते हुए देखना थोड़ा सा तो मुस्किल है तो इस तरह साथ होने से अच्छा है कि आम इस आप जोंगु को बेस्ट विसस थी कि जोंगुक फीफा साथ हुए उस तरह जाके बैस परफॉर्म ने हमेसे की तरह आप जोंगु के परफॉर्मेंस के लिए कितने घ्र एक्रेश यू बटेट रहें और मिलती हुए आप सबसे अगले नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़बाई